असलाम अलेकुम स्टूडेंट्स आज हम कर रहे हैं एक्सरसाइज 2.4 का क्योशन नमबर 3 के फिर्स्ट 4 पार्ट्स जो है हम पिछली वीडियो में कवर कर चुके हैं आप लोग वीडियो जरूर देखिएगा क्योंकि वह वीडियो आप लोगो हैफुल साबित होगी अभी हम पार्ट 5 कहां से स्टार्ट कर रहे हैं और ये भी बहुत सिंपल है मैंने वहां भी बताया था आपको कि आपको सबसे पहला स्टेप जो करना है वो इसको सपोस करना है डेल के बराबर और इस टैटब नंड की फॉर्म में जो ये मैट्रिक्स है से आपने ऐसे ही कॉप प्रॉपर्टीज बताई थी कुछ जिने यूज़ कर सकते हैं देखें ये कह रहा है कि ये जो टैटब नंड की फॉर्म में ये इसके बराबर आंसर आए और इसके बराबर आंसर आए चीक है दो हैं पहले तो हम सॉल्फ करके इस फॉर्म में इसे करने कोशिश करते हैं या इस फॉर्म में चाले वहां पर हमने किया था कि पहले हमने जारा से जारा जीरो लाने की कोशिश की थी आपको पताए सब करम एट में है तो जीरो आगर आपको लाना है सिंप्लिफाइग करना है तो आपको सब्ट्रैक करना पड़ेगा अच्छा आप लोग की मर्जी है आप लोग एक-एक स्ट्रैक करके भी कर सकते हैं कि पहले रौ 2 को रौ 1 से माइनस करें फिर आंसर आजा तो फिर रौ 2 को रौ 3 से कर दे मैं एक साथ करूंगी और यहां पर मैंशन कर दूंगी आप लोग अलग-अलग स्ट्रैक में भी कर सकते हैं चीके तो मैं यहां पर लि प्लस यह ऐसे ही है यह रो माइनस होगी तो माइनस वन यहां आ जाएगा यह वन ऐसे ही है यह रो यहां माइनस होगी तो माइनस वन और प्लस का भी भी माइनस का भी हो जाएगा आ जाएगा यहां वन और यह प्लस का वन माइनस का वन हो जाएगा चीक है students अब अगला इसको तो ऐसे रहने है इसको raw2 को आप इन दोनों से minus करने raw2 as it is ही रहेगा चीक है रहेगी जो भी है अच्छा आप raw2 raw3 में से भी raw2 minus करने तो 1 ऐसी रहेगा यह 1 plus का है minus का हो जाएगा sign change करते है ना subtract में यह 1 ऐसे ही रहेगा यह minus का 1 हो जाएगा और यह minus का b हो जाएगा चीक है यह 1 plus ऐसे ही रहेगा और यह minus का 1 हो जाएगा अब हम ज़रा simplified कर लेते हैं इसको करें बहुत easily हो रहा है plus का 1 minus का 1 cancel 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 चलो एक तो 0 हुआ प्लस का वन मानस का वन कैंसल simplified form आ रहे हैं देखें यहाँ A बचा है यहाँ माइनस B यहाँ तो 0 हो ही गया है और यहाँ भी अगर आप लोटिस करने तो 0 हो रहा है और यह 1 और 1 प्लस B और 1 ऐसे ही रहा और यह माइनस B और यह C इस तरह की form हमारे पस आई है पहले मैं ज़रा चेक कर लो अच्छा अब आपको लोग को जो answer लाना है मैं आप लोग को show कर दूँ पहले वो answer तो आप लोग को इस तरह की form में answer लाना है और ऐसे form में answer लाने के लिए हम directly see property नहीं कर सकते हमने कुछ इसे simplify कर लिया है वैसे सवाल में लिखा हुआ है without expanding लेकिन हमें अब यहाँ पर इस सूर्टे हाल में expanding करने पड़ेगी अच्छा अब आपका जो question है जरा simple हो गया है तो आप आप चाहे तो raw 1 से expanding कर दें या raw 3 से कर दें क्योंकि यह simplified form ने दोनों के पास ही एक एक 0 है तो मैं raw 1 से ही कर लेती हूँ चलें start करते हैं कैसे करेंगे भई ए चूस करते हैं पहले भी बहुत सारे वीडियो से हम यह कट चुके हैं और फिर यह वाली raw और यह वाला कॉर्ण हम छोड़ देंगे अब माइनस का sign लेना है और यह भी माइनस में तो माइनस माइनस हो जाएगा ब्लस यह ब्लस का भी और यहां पर हमने यह raw यह column सेलेक्टनी करना 1 0 1 C 1 0 और 1 C अच्छा दूसरा है तो यह ही 0 अब 0 है तो 0 ही आएगा हमसे क्या लिखे लिखने का फाइदा ही नहीं है तो इसलिए मैं इसको mention नहीं कर रही है अब हम ज़रा solution करते हैं solution कैसे करेंगे A ऐसे ही रहेगा और आप लोग चाहते है यह bracket बना दें और 1 प्लस B हैना तो 1 C जा C च्छीक है प्लस B C जा B C और यह माइनस का माइनस का यह है B वन जा B और माइनस फॉमले का भी तो माइनस माइनस प्लस B ऐसे आ जाएगा अब दूसरी बारी इसकी यहाँ पर B है 1 C जा B तो ऐसे रहेगा 1 C जा C च्छीक है और 0 वन जा 0 और माइनस का 0 लिखते हैं कुछ भी लिखे हैं इससे कोई फ़र्ट नहीं पड़ता अब आगे करता है कैसे करेंगे भाई यह A जो है अपनी जगा पर है बलकि अपनी जगा पर क्या मैटिप्लाइ करवारे A C जार A C चीक है A B C आर A B C और A B आर A B चीक है इस तरह B C जार B C अब यह एक फ़र्म अगर आप नोटिस करें तो एक आंसर तो हमारा आ गया है इसको ज़रा नोट करें A B C, B C, C A, A B यहां भी नोट करें एक आ गया A B C C A भी कह सकतें, इसे A B कह सकतें, B C कह सकतें तो that's mean कि आंसर हमारा आ गया है अब एक और हमारे पास आंसर है मैं आपको मेंशन करती हूं देखें यहां तक तो हम पहुंच चुके थे सही है अब अगर आप देखें तो एक आंसर और है इस तक भी पहुंचना है आप नोटिस करें हमें A B C चाहिए और अगर मैं इन सब को A B C से डिवाइट करवा तो तो B C क्रेंसल हो जाएगा इस तरह का मैं आप पास आंसर आ जाएगा देखें कैसे करते हैं मैं करवारी है जो काम आप करें जिसे हम करते हैं एड और सब्क्राइक दोनों करें इसी तरह मुल्टिप्लाइ एड डिवाइट दोनों करें छिक है किसको डिवाइट करना है भाई आपने मुल्टिप्लाइ करना है किसको ख़रना है A B C को अच्छा A B C को कैसे डिवाइट करेंगे हमें क्या फाइदा होगा मैं आपको दिखाती है मैंने A B C को इस पूरी value से multiply भी करना है और divide भी करना है अब भी मैं इस value को ऐसे mention कर देती है सही है पाइदा रहेगा न अच्छा ये A भी रहेगा और अब bracket तो बन नहीं रहा तो मैं यहाँ बना देती हूँ ठीक है अच्छा अब क्या करना है हमें सिर्फ जो divide वाला ना उस अंदर ले जाएंगे ये बाहर रखेंगे क्योंकि हमें ये चाहिए ना ABC तो हम इस ABC को ऐसे ही रहने देंगे और इन ABC के साथ मतलब इन values के साथ ABC को कर देंगे divide चीक है चाहिए ये हमने सब के साथ जो है ABC को divide कर दिया यहाँ पर हमारे पास AB है कर सही नजर ना आ रहा हो आप लोग को तो मैं ये आपको वर्बली भी जो है वो बता हूँ सही अच्छा आप बता देखें क्या cancel हो रहा है आपके पास से ये ABC एजर्टे जहरा है ये पूरा का पूरा cancel हो रहा है अच्छा है हमें 1 चाहिए ये 1 आ गया ये BC BC cancel हो रहा है हमें A ही चाहिए reciprocal में A है ये चीक है फिर ये CA cancel हो रहा है reciprocal में B आ रहा है हमारे पास ये भी चीक है फिर ये AB cancel हो रहा है और reciprocal में C आ रहा है हमारे पास चले भाई ये भी बहुत अच्छी बात है क्योंकि हमें यही answer जो है वो required है 1 upon A, 1 upon B, 1 upon C पिल्कुल as it is answer जो है वो आपका आ गया है इसका मतलब है कि आपने proof कर दिया है इस question को कि हाँ यह जो determinant है वो in values के बराबर है चले next part करते हैं अब है यह part 6 हमारे पास जो कि काफि सिंपल है अगर आप गौर करें एल्फा बीटा गैमा एक कॉल्म तो हमारे पार सेम है इन डोनों को सेम करना है यहां क्यूब और यहां स्कॉयर है तो लेफ्ट हैंड साइट को ही चूज करके करने में हमारे लिए जो है वह असानी है तो हम multiply करवा सकते हैं आपको तो पता है कि हम खुँँच भी किसी column के साथ करके एक, लेकिर जो भी करते हैं पूरी column यह पूरी column के साथ करते हैं तो हम वह काम कर सकते हैं अच्छा पहला काम तो आपने डील के लेट करना है बेल के बराबर और पूरे के पूरे जो है ना को आसी कौपी कर लेना है टीक है not a big जी बस प्रैक्टिस का खेल है जब हम प्रैक्टिस करते हैं लिए अच्छा यह चीज ऐसे भी हो सकती है अच्छा यह सब्कर्ट भी कर सकते हैं यह एडिशन भी हो सकता है अच्छा गर्टिप्लाई भी कर सकते हैं तो हमें हर तहरे के कोशन जो है सॉल्फ करना आ जाते हैं लिए फर्स्टम देखते हैं लिए यह ऐसा क्यों कर रहा है तो प्रैक्टिस की कहानी होती है और फिर चीजों को हम समझने लगते हैं चीकिए यहां इसमें फर्क देखें सब से मैक्सिमम पावर को देखें क्यूब है तो मैं पहले अलफा बीटा गामा से एक बार मिल्टिप्लाई करवाँ अच्छा किस कॉलम को करवाँगी मैं कॉलम 2 और कॉलम 3 को करवाँगी क्योंकि मुझे अलफा स्कॉयर यहां चाहिए और स्कॉयर और कॉलम 2 और कॉलम 3 में च मुझे सिर्फ इस रो को एलफा स्कॉयर से मल्टिप्लाइ करवाना होगा और इस तरह इस रो को बीटा स्कॉयर से करवाना होगा और इस रो को क्या कहते हैं गामा स्कॉयर से करवाना होगा ताकि हमारा आंसर जो है सिंप्ल आ सकी यह मैंने मैंचन कर दिया कि मैं अलफा स्कॉय by Rho 1, B2 by Rho 2 and Gamma square by Rho 3 और कर भी देखे, अच्छा जो काम हम खुद से करते हो, multiply करते हैं तो हम इड़ाइड भी करना होता है इसे तरह आगर हम add करते हम विदेख भी करना होता है तो multiply तो हम अंदर Rho से कर लेंगे और divide का जो यह alpha square, beta square, gamma square मैं इक्स्ट्रा लिया है यहां बाहर इससारा फार में इसको आलफा स्क्वार से मल्टिप्लाय करवाया तो यह झाएगा का अलफा प्युक्तु ये हो जाएगा बीटा क्यू और इसे तरह हो जाएगा गाम क्यूब्स यह सब्सक्राइब आट रीचाम पूरी करते हैं आइक क्युक्त करवा उसा ही रहा गा न irgendwie मैसमा अनत्यड में इसा हो जाहा सकते थे लेकिन चलो कोई नहीं अच्छा यहाँ पर बीटा स्क्वायर से करवाया तो यह जागा बीटा क्यूब क्योंकि एक टू बीटा पहले से था और गैमा इसको गैमा स्क्वायर से करवाया है तो गैमा स्क्वायर एल्फा और बीचा एस रहेगा और इसको किसे करवा दि अब आप इसको देखें और इसको देखें तो अभी बिलकुल है आपको लग प्यान था लोगा इस बोर वर्ड में मैंशन कर जा दां और इसको क्यों ने चीड ये ? एक तो हम टुर चाहिए न एक तो फॉर्म रहने चाहिए जैए बी अलफा बीटा गामा गॉलम तू और कॉलम थ्री और क्या है क्या है क्या है क्या मैं लिख दिया है बिक लिए, इतना पहु कोई श्रान की बात नहीं है पहले हैं सकते हैं यहां से खुल्मपकत सब्सक्राइब पहले हैं सेडिक यह हैं सब्सक्राइपना टूंड लिए पहले हैं सब्सक्राइब पहले हम जो प् con corr थे अच्छास ag स्क्वाइर बीचा स्क्वाइर गैमा स्क्वाइर तो ऐसे ही है अब देख रहते हैं यहाँ क्या आपके पास रिमेनिंग बैल्यू है इसको कोई फरक नी पड़ा क्योंकि इससे आपने कॉमन कुछ भी नहीं लिया है चीक है चले अच्छी बात हैं नहीं लिया इससे कॉमन लिया एक बीटा गामा तो एक अलफा बच जाएगा क्योंकि स्क्वाइर था इससे तरह यहाँ पर एक बीटा बच जाएगा क्योंकि स्क्वाइर था और यहाँ पर एक गैमा क्योंकि स्क्वाइर था और यहां तो cube था, तो square में बचेंगे, alpha square और beta cube था, तो इसी तरह beta square और gamma cube था, तो gamma square, चीक है, अच्छा, यह वाल alpha beta gamma और यह alpha beta gamma इस दोनो square से कट जाएगा, चीक है, आपको पता नहीं, दो alpha beta gamma है, अब क्या हमारा answer आ गया, चेक करें, हम अपने answer को match करें, भी देखें, और नदर नहीं आरे लेकि में निखा देती हूं, कि हमारे answer में और उपवाले answer में क्या फर्ट, अच्छा, गोर करें, हमारे cube वाली value यहां और alpha beta gamma यहां है, और square यहां है, तो इसी तरह आप question को देखें, तो यहां पर alpha beta gamma पहले ह फिर cube है, तो हमें इसी तरह arrange करना होगा, पहले alpha beta gamma, फिर square और फिर cube, तो आपको क्या लग रहा है कि हमारा answer wrong आया, नहीं, हम interchange कर सकते हैं columns को, लेकिन interchange करते वक्त हमें sign change करना पड़ा है, जैसे कि हमें alpha beta gamma जो है, वो first column में चाहिए, तो हम क्या करेंगी, लिख सकते हैं, और wording मेंशन कर देंगे, और first column, चीक है, तो मैंने alpha beta gamma को पहले first column में इन दोनों का interchange किया, फिर क्या होगा, alpha beta square second पर चाहिए, तो फिर मैं दोबारा interchange करूंगे, तो दो interchange से, दो negative के जो है, वो sign आएंगे, चीक है, मैं यहां mention कर देंगे, जो कि युसर से हो जाएंगे, cancel, दो interchange के तो इस तरह क्या होगा, alpha, beta, gamma, पहले इन दोनों cross का होगा, columns का होगा, चीक है, फिर alpha beta cube यहां आचुका होगा, तो फिर इससे इसका हो जाएगा, आप लोग चाहिए, तो अलग-अलग भी कर सकते हैं, लेकिन already question काफी lengthy हो जाते हैं, और time exam में इतना होता नहीं है, तो इसलि column 1 को column 2 से किया, एक negative sign, फिर column 2 को column 3 से किया, तो दूसर negative sign, तो यह in short cancel होगा, सही है, तो हमारा इस तरह answer आगे मैं यहां mention कर देती हूँ कि मैंने क्या किया है, अच्छा मुझे क्या लग रहा है, कि अगर आप लोग यह ना करना चाहिए, तो समझाने के लिए आपको बता द यहां आ गया, अभी alpha square और beta square, gamma square जो है अपनी जगा पर वैसी ही मौझे है, फिर interchange कर दिया इन दोनों columns का, तो इस तरह जो है, हमारा इस तरह का last form में answer आएका, यह जो है आपका answer आ गया, और यहां मैंने वर्डिमी मैंशन कर दिया, और अब हम finally answer को यहां पर represent कर देते हैं, चीके students, समझ में हो गई, असान question था, काफी, इतना मुश्किल नहीं था, बस थोड़ा सा concentration करना है, थोड़ी सी creativity यूज करनी है, maths में creativity का क्या काम सोच रहोंगे, logic का काम है, लेकिन कभी कभी होता है, सही, चीके students, अब next वीडियो में हम further exercises, further questions को cover करेंगे, अभी तक के और अगर वीडियो पसंद आई हो तो दोस्तों को भी आगे जरूर शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा, अल्लहाफिस,